आज के बाद बच्चों को noodles खाने से नहीं रोकेंगे आप। इतनी ज़्यादा टेस्टी homemade noodles आज हम बनाने वाले हैं और ये एकदम आसानी से आटे से हम बनाने वाले हैं। और ये देखिए बहुत टेस्टी रहती है ये और बच्चे जब खाने मांगते हैं ना, रोटी नहीं खाते तो इस तरह से हम उन्हें noodles बनाकर दे सकते हैं। और ये गेहूँ के आटे से मैंने बनाया है तो हेल्दी है और टेस्ट की तो बात ही अलग है। तो चलिए देख लेते हैं गेहूँ के आटे से हम noodles कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है ये गेहूँ का आटा, जो नॉर्मल हम रोटियाँ बनाते हैं वो वाला गेहूँ का आटा है। तो दो कप मैंने यहाँ गेहूँ का आटा लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच नमक और दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ तेल डाले हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अच्छे से मिक्स होने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें टाइट डो बनाना है। तो पूड़ियों के जैसे जैसे हम पूड़ियों के लिए टाइट डो लगाते हैं ना, वैसे ही डो लगाना है। बहुत ज़्यादा लूज़ रोटी के जैसा नहीं लगाना है, नहीं तो noodles बनाने के बाद हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ हमने आटा तैयार कर लिया है। देखिए कितना अच्छे तरह से आटा तैयार हुआ, हाथों में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है, इतना टाइट हमें आटा लगाना है। अब पंद्रह से बीस मिनट के लिए या दस मिनट से पंद्रह मिनट के लिए इसे हम रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। जब तक आटा हमारा रेस्ट कर रहा है तब तक हम noodles की आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक बड़े बर्तन में फैला हुआ बर्तन रहना चाहिए, उसमें हम ले लेते हैं पानी। पानी थोड़ा ज़्यादा लेना है, उसमें डाल देते हैं नमक और तेल और मिक्स करके बॉयल होने देते हैं पानी को। जब तक पानी बॉयल हो रहा है, यहाँ हमारा आटा भी तैयार हो चुका है, रेस्ट कर चुका है। तो उसमें से हम एक बड़ा सा पेड़ा काट लेते हैं और और पेड़े को हम स्मूथ कर लेंगे, जिससे हम जो इसकी रोटी बनाने वाले हैं ना तो वो रोटी फटेगी नहीं। तो अच्छे से स्मूथ होने के बाद इसकी हम बनाएंगे रोटी। तो रोटी का जो मोटाई रहेगी वो जैसे हम रोटी बनाते हैं ना पतली पतली रोटियां, बस उतनी ही मोटी हमें बनाना है। लेकिन बड़ी आप अपने हिसाब से, आपके पटा के हिसाब से, आपकी चौकी के हिसाब से कैसी भी बड़ी छोटी आप बना सकते हैं। तो मैंने थोड़ी सी बड़ी बनाई है, पूरा हमारा जो पटा है ना अच्छे से भर गया है। अब रोटी बनाने के बाद क्या करेंगे, ऊपर से आटा छिड़केंगे और इस तरह से चाकू से इसकी हम पट्टियां तैयार करेंगे। देखिए बहुत ज़्यादा चौड़ी चौड़ी पट्टियां नहीं हैं, एक सेंटीमीटर से थोड़ी सी ज़्यादा ये पट्टी हमारी चौड़ी है, ये देखिए। और इसी तरह से सारी पट्टियां हम तैयार करके रख लेंगे। यकीन मानिए इतने टेस्टी noodles बनकर ये तैयार होते हैं कि आप एक बार बनाएंगे ना तो आप बाज़ार वाले noodles छोड़ देंगे खाना। और ये हेल्दी तो बहुत ज़्यादा है, बच्चों को देने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा ये। देखिए इस तरह से मैंने noodles कट कर लिए हैं और ये हैंडल करने में एकदम आसानी है क्योंकि हमने आटा थोड़ा सा टाइट गूंधा था और इसमें हमने जो आटा लगाया हुआ है ना ऊपर, इसकी वजह से ये आपस में चिपकेंगे नहीं।
तो सारे noodles हम निकाल लेते हैं एक एक पट्टियों को निकाल कर एक थाली में रख लेते हैं और इसी तरह से सारे noodles तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से noodles को तैयार करने के बाद थोड़ा सा आटा इसके ऊपर से छिड़क देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे ताकि noodles आपस में चिपकेंगे नहीं। अब इसे रख देते हैं साइड में और सारे noodles तैयार कर लिया है हमने। ये देखिए, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं क्योंकि आटा हमारा टाइट गूंदा था हमने। तब तक हमारा यहाँ पानी भी बॉयल हो गया है। तो अब क्या करेंगे, बॉयल करते हुए पानी में हमें डालना है noodles. पानी बिल्कुल भी लो टेम्परेचर नहीं रहना चाहिए, हाई टेम्परेचर रहना चाहिए, मतलब बॉइलिंग वाटर में हमें इन्हें डालना है। और अगर आपका बर्तन छोटा है तो इसे दो बार में बॉईल करिए, नहीं तो ये इकट्ठे हो जाएँगे और टूटने लगेंगे। तो थोड़े फैले हुए बर्तन में और बड़ा बर्तन लेना है। तो मेरे तो एक ही बर्तन में मैंने इसे बॉईल किया, एक ही बार में बॉईल हो गया था क्योंकि हमारा बर्तन थोड़ा सा बड़ा था। और सारे noodles डालने के बाद इसे बिल्कुल भी चम्मच नहीं लगाना है, अभी इसे पहले बॉईल होने देंगे, इसके बाद हम इसे पलटेंगे। तो इसे हम बॉईल होने देते हैं, तब तक हम तैयारी कर लेते हैं noodles को बाद में निकालने की। तो एक बड़े बर्तन में मैंने ले लिया है ठंडा चिल्ड वाटर लेना है, साथ में मैंने यहाँ आइस क्यूब भी डाल दिए हैं। और हमारे noodles को सिर्फ दो मिनट पकाना है, दो मिनट से तीन मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है, ओवर कुक नहीं करना है। तो ठंडा पानी हमने यहाँ तैयार कर लिया है और यहाँ देखिए अच्छा सा बॉयल हो गया है। तो बॉयल करने के बाद जब हमने noodles डाले थे और यहाँ बॉयल होना शुरू हो गया है, तो तीन मिनट गिनकर हमें घड़ी में देख लीजिए, तीन मिनट गिनकर हमें इसे बॉयल करना है, बहुत ज़्यादा देर तक इसे बॉयल नहीं करना है। जैसे ही तीन मिनट हो जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे। यहाँ देखिए कितनी अच्छी तरह से इस ये हमारे noodles पक चुके हैं और इसे हैंडल करने में भी परेशानी नहीं हो रही है। ये देखिए अच्छे से पक चुके हैं और टूट नहीं रहे हैं। जब हम इन्हें चम्मच चला रहे हैं ना तो बिल्कुल भी टूट नहीं रहे हैं। और ये मैंने चम्मच से भी उठा कर दिखाया आपको, देखिए अच्छे से noodles पक गए हैं। गैस बंद कर देते हैं, तीन मिनट हो चुका है। अब इसे हम डाल देते हैं ठंडे पानी में डायरेक्ट। तो इसका हम क्या करेंगे, मैं इसमें डाल रही हूँ इस तरह से पानी हटाकर भी डाल सकते हैं, छन्नी में पूरे noodles छान कर डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमें ठंडे पानी में डाल देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, तभी noodles हमारे बहुत अच्छे से बनेंगे। तो सभी noodles को डालने के बाद अच्छे से ठंडा होने के बाद ये देखिए, इसे मैं जब हाथ से हैंडल कर रही हूँ तो बहुत आसानी से हैंडल हो रहे हैं, फिसल रहे हैं ये, क्योंकि आटे के बने हुए हैं ना तो फिसल रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छे तरह से हमारे noodles पक गए हैं और ये अच्छे से बन चुके हैं। तो इसे रख देते हैं साइड में और पूरे noodles को ठंडा होने के बाद इसे हम छान लेंगे। और यहाँ मैंने एक छन्नी ले ली है, नीचे बर्तन रख लिया है तो और इसे हम छान लेते हैं। देखिए पूरी तरह से noodles ठंडे हो गए हैं और हम noodles को निकाल कर एक प्लेट में रख लेते हैं। सारे noodles तैयार हो गए हैं, ठंडे पानी में डाल दिया है। देखिए और भी noodles हमारे बचे हुए थे, उसे ठंडे पानी में डालने के बाद पूरी तरह से ठंडा होने के बाद छन्नी से छान कर एक प्लेट में रख लेते हैं। ये देखिए एक एक noodles अलग अलग हैं, बिल्कुल भी ये आपस में चिपक नहीं रहे हैं।
ये देखिए, मैं आपको हाथ से भी दिखा रही हूँ। ये देखिए, और इनकी लंबाई भी वैसी ही है जैसे हमने कट की थी। बहुत लंबे लंबे हैं ये। तो यहाँ हमने noodles को तैयार कर लिया है। अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने एक कढ़ाई में ले लिया है तेल, तो उसे तीन टेबल स्पून तेल ले लेना है। साथ में मैंने कुछ हरी सब्जियाँ भी ली है, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज और मटर, हरी मिर्च और थोड़े से लहसुन भी कट करके मैंने रखे हुए हैं। अब तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डाल देते हैं प्याज, जिसे मैंने लंबाई में काट कर कट करके रखे हैं। तो जितनी भी सारी सब्जियां हैं ना, हमें इसे कट करके रखना है, तो लंबे में ही कट करना है। इससे noodles में बहुत अच्छा देखने में अच्छा लगता है। और जो भी सब्जियां हैं आपके पास आप यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि मटर, गाजर ये सब होना चाहिए। जो भी है, शिमला मिर्च भी है तो डाल सकते हैं, पत्ता गोभी है तो डाल सकते हैं, कॉर्न्स है तो कॉर्न्स भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो कटे हुए लहसुन डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है गाजर, और गाजर थोड़ी सी हार्ड रहती है ना, पकने में देर लगती है, इसलिए मैंने इसे पहले डाला है। और फ्रेश मटर है ये, तो आपके पास फ्रोजन मटर है तो फ्रोजन भी डाल सकते हैं। और अच्छे से इसे हम भून लेते हैं सब्जियों को, थोड़ा सा इसे पका लेते हैं क्योंकि गाजर पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब थोड़ी देर बाद हम इसमें डाल देते हैं अदरक लहसुन की पेस्ट, और अच्छे से सब्जियों के साथ में अदरक लहसुन की पेस्ट को भी हम भून लेते हैं। साथ में इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर, और थोड़ा सा मैंने इसमें धनिया पाउडर भी यूज़ किया है, एक चम्मच के करीब। अब अच्छे से इस मसाले के साथ में सब्जियों को भून लेते हैं। और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी मैंने डाली हुई है। चिली फ्लेक्स से बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और देखने में भी अच्छा लगता है। सबसे बाद में मैंने इसमें डाला है शिमला मिर्च, क्योंकि शिमला मिर्च को पकने में टाइम नहीं लगता और हमें ज़्यादा पकाना भी नहीं है, क्योंकि शिमला मिर्च में थोड़ा सा क्रंचीनेस रहता है ना, तो noodles में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें हमने डाल दिया है टमाटर, जिसे हमने पीस कर रखा हुआ था। दो से तीन टमाटर को प्यूरी बनाकर रख लिया था। और डालने के बाद अब इसमें हम डाल देते हैं नमक और टमाटर को अच्छे से भून लेते हैं। तो मैंने यहाँ देखिए एक सीक्रेट पाउडर यूज़ किया है मैगी मसाला का, और साथ में मैंने यहाँ डाला है हरा प्याज। आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। और अच्छे से सब्जियों को भूनेंगे। थोड़े से मैंने इसमें सॉसेस भी यूज़ किए हैं, तो मैंने इसमें रेड चिली सॉस और सोया सॉस एक एक चम्मच डाला हुआ है और अच्छे से मसाले में इसे भून लेते हैं। अब बाद में हम इसमें डाल देते हैं दूध। चाय पीने वाले कप में इसमें हमने दो कप दूध डाला है और अच्छे से मिक्स करेंगे। और दूध डालने से ना बहुत अच्छा क्रीमी टेक्सचर आता है, तो मुझे तो बहुत पसंद है। एक बार इस तरह से आप ज़रूर बनाइए। और देखिए बॉयल होने लगा है ना अच्छे से, तो हम इसमें डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च। आप पहले भी डाल सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च, मैंने बाद में डाला है। अच्छे से ग्रेवी जैसे ये तैयार हो गई है तो हम इसमें डाल देते हैं noodles और अच्छे से मिक्स करेंगे noodles को। देखिए बहुत आसानी से मिक्स हो गई है, हो रही है, बिल्कुल भी noodles टूट नहीं रही है। और एक बार आप इसे ज़रूर बनाइए, देखिए बच्चे आपको ना बार-बार यही बनाने बोलेंगे। और एकदम हेल्दी है क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाया हुआ है।
noodles को हम बचे हुए आटे से भी बना सकते हैं। रोटी बनाने के बाद जब आटा बच जाता है ना, उससे भी बना सकते हैं। अगर लगता है आपको कि आटा गीला है तो थोड़ा सूखा आटा डालकर उसे टाइट कर सकते हैं। और इस तरह से जब बच्चे noodles की ज़िद करते हैं ना तो आप इस तरह से आटे से बनाकर नूडल दे सकते हैं। उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बड़े भी इन्हें बहुत चाव से खाएँगे। तो बस इसी तरह की healthyrecipes देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट healthyrecipes के साथ में। एंजॉय कीजिए।